हरे कृष्णा हरे कृष्णा साथियों। हिंदी साहित्य के इतिहास में जो हमारा आधुनिक काल चल रहा था, उसमें हम प्रगतिवाद पूरा कर चुके थे और अब हम प्रयोगवाद में आ चुके हैं और प्रयोगवाद पढ़ेंगे और बहुत जल्दी ही हमारा ये जो हिंदी साहित्य का इतिहास है वो पूरा होने वाला है। और मैं फिर से वही बात कहूँगी, अगर आपने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो फिर से मैं रिपीट करती हूँ कि आप यूजीसी नेट की जो पुराने पेपर की बुक है, अब तक के जितने भी, उनको आप ले आइए, क्योंकि आधुनिक काल में ये जो रचनाएँ और इनके सन हैं, ये आपको यूँ याद नहीं होंगे जब तक आप उनसे प्रश्नों की प्रैक्टिस नहीं करेंगे। तो अगर अभी तक आप नहीं लाए हैं पुराने सालों के आए हुए जो भी पेपर है यूजीसी नेट के, तो आप ज़रूर लेके आइए, क्योंकि आधुनिक काल में दिक्कत आएगी आपको बहुत ज़्यादा और उसके लिए प्रीवियस ईयर के पेपर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे आपके लिए। तो आप ये काम ज़रूर करिएगा। और उससे पहले मैं एक सवाल लूँगी, कोई शिव चौधरी करके हैं, उन्होंने पूछा है मेरे से कि मैम मैंने ग्रेजुएशन में बीएससी मैथ्स किया, उसके बाद बीएड किया, एमए हिंदी से की, क्या मैं अब बीए एडिशनल कर सकता हूँ? ये मुमकिन है तो क्या फिर मैं आरपीएससी सेकंड ग्रेड और रीट के लिए हिंदी विषय से टीचर बनने के योग्य हो सकता हूँ? देखिए, अगर आपने एमए कर रखी है हिंदी में और बीएड कर रखा है तो फिर मुझे नहीं लगता कि आपको कुछ एडिशनल की ज़रूरत है। आप डायरेक्ट भी अगर हिंदी से पोस्ट ग्रेजुएट है और आपका बीएड है तो फिर आप फर्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आपको शायद मेरे ख्याल से जहाँ तक मुझे नॉलेज है एडिशनल की ज़रूरत नहीं है। और फिर भी अगर मेरी जानकारी आपको कम लगती है तो आप कहीं और से ट्राई करिएगा, क्योंकि एडिशनल के बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है, ठीक है ना। तो यही मैं कहूँगी कि वैसे तो जिसने एमए कर रखा है वो ये सारा काम कर सकता है, मतलब बीएड और एमए हो तो। और अभी एमए में ऐसा कोई क्राइटेरिया नहीं है कि इन्होंने परसेंटेज मांगी है या कुछ ऐसा। और एक और है, एक है रीना जीनगर, उन्होंने बोला है कि उनसे वो मुझसे अभी जुड़ी हैं, उनको दस दिन ही हुआ है, लेकिन उनको ये पता नहीं चल पा रहा है कि पीडीएफ को लिखनी कहाँ से है। तो मैंने आपको वैसे तो जवाब दे दिया रीना जी, लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगी कि टेलीग्राम पे जो भी पीडीएफ मैंने नोट्स की मैंने शेयर की है, पेज नंबर उन पे लगे हुए हैं और 24 नवंबर के आसपास, 24 या 25 नवंबर के आसपास पहली पीडीएफ मैंने भेजी थी, तो पेज नंबर से आप चेक कर सकते हैं, क्योंकि पेज नंबर <clears throat> वन से स्टार्टिंग है। तो आप पेज नंबर से देखिए, आपको दिक्कत नहीं आएगी। जो भी बच्चे लेट जुड़े हैं मुझसे, उन्हें पीडीएफ में अगर प्रॉब्लम आ रही है कहाँ से उतारें तो पेज नंबर दिए हुए हैं, उनको पकड़ के वहीं से करें। और कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो मुझसे अभी अभी जुड़े हैं और उनकी ये समस्या भी है कि हम बहुत पीछे चल रहे हैं और मैं बहुत आगे चल रही हूँ। तो देखिए, आप इस बात की चिंता बिल्कुल छोड़ दीजिए कि आप पीछे हैं कि आगे हैं। आप बस ये ध्यान में रखिए कि आप मुझसे जुड़ चुके हैं और आपके पास ये नोट्स हैं और आप इन्हें प्राप्त कर रहे हैं, तो कोई मैटर नहीं करता है कि आप मुझसे कब से जुड़े हैं, आगे हैं या पीछे हैं। आप अपनी गति से धीरे धीरे उन्हें उतारिए आराम से, क्योंकि हिंदी साहित्य का इतिहास बहुत जल्दी पूरा हो जाएगा और आप इन्हें धीरे धीरे उतार कर और कर लीजिएगा, ठीक है ना? क्योंकि आगे पीछे का कोई सवाल ही नहीं है, बस आप इन्हें उतारिएगा ज़रूर। तो जितने भी बच्चे मुझसे नए जुड़े हैं बिल्कुल परेशान ना हो, हर चीज़ धीरे धीरे ही की जाती है, अपनी चाल से करिए, अपनी गति से करिए। अब हम पढ़ेंगे प्रयोगवाद। साम्यवादी व मार्क्सवादी दृष्टिकोण से ओतप्रोत साहित्य धारा प्रगतिवाद के पश्चात हिंदी साहित्य में प्रयोगवाद का उदय हुआ। और हाँ, एक सवाल मुझे याद आ गया रोशन भाई मीणा का कि मैम आपको कल की क्लास में बहुत उबासी आई थी। बिल्कुल सही है, बहुत थक जाती हूँ, बहुत टाइट शेड्यूल है, स्कूल में भी इतना काम रहता है, वहाँ पे अभी मेरे प्री बोर्ड चल रहे हैं बच्चों के, तो वहाँ पे भी बहुत काम है, फिर कॉपीज़ चेक करना सब कुछ, और घर आने के बाद आपको पता है कि गृहस्थी है, बच्चे हैं, सब कुछ देखना पड़ता है, सब कुछ संभालना पड़ता है। और फिर आप लोगों के लिए मैं थोड़ा जल्दी उठती हूँ कि क्लासेस रेगुलर हो पाए, इस वजह से थकान की वजह से हो जाता है। आगे देखिए, साम्यवादी व मार्क्सवादी दृष्टिकोण से ओतप्रोत साहित्य धारा प्रगतिवाद के बाद जो आई वो हिंदी साहित्य में कौन सी थी? प्रयोगवाद। छायावादोत्तर काल की वह काव्यधारा जिसने कविता के क्षेत्र में नए नए प्रयोग किए, प्रयोगवाद के नाम से जानी जाती है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को प्रयोगवाद का क्या माना जाता है? प्रवर्तक। अज्ञेय के संपादन में 1943 में प्रकाशित तार सप्तक से प्रयोगवाद का आरंभ माना जाता है। और हाँ, जो बच्चे बाद में जुड़े हैं और जो पीछे रह गए हैं तो मैं उन्हें बता दूं कि संडे को हमारी क्लास नहीं होती है, तो आप संडे को थोड़ा बहुत कवर कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारे जॉब में भी समय नहीं मिल पाता। तो संडे को हमारी क्लास नहीं होगी, तो आप जितना कवर सके कवर कर सके कर लीजिए। नहीं लिख पा रहे हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, मैं समझ सकती हूँ उनकी प्रॉब्लम, तो आप डायरेक्ट प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पहले यूट्यूब पे मेरा वीडियो ज़रूर देखिए, पहले समझिए उन नोट्स को, फिर आप उनको पढ़िए, बाकी आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा।
अज्ञेय के संपादन में चार तार सप्तक प्रकाशित हुए, जिनमें प्रत्येक में सात सात कवियों की रचनाएँ हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तार सप्तक की मूल योजना जो बनाई थी वो किसने बनाई थी? प्रभाकर माचवे और नेमीचंद्र जैन ने। इन दोनों ने अपनी योजना को अज्ञेय के सामने रखा, जिसे उन्होंने क्रियान्वित किया। हिंदी कविता में प्रयोगों के आरंभकर्ता निराला माने जाते हैं। निराला की कविताओं को प्रयोगों का स्तंभ कहा जाता है। निराला ने छंद, प्रतीक, उपमान आदि सभी क्षेत्रों में प्रयोग किए। अपनी प्रथम कविता जूही की कली 1916 में इन्होंने कविता को छंद के बंधन से मुक्त किया था। कुकुरमुत्ता कविता में इन्होंने कुकुरमुत्ता गुलाब जैसे नए प्रतीक प्रयुक्त किए। प्रयोगवाद का नामकरण आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी को माना जाता है, नामकरण करता। इन्होंने प्रयोगवादी रचनाएँ शीर्षक निबंध लिखा था। किसने? नंद दुलारे वाजपेयी ने। तार सप्तक की भूमिका में अज्ञेय ने लिखा कि सातों कवि एक स्कूल के नहीं हैं, वे राही नहीं, वे राहों के अन्वेषी हैं। दूसरा सप, दूसरे सप्तक की भूमिका में अज्ञेय ने प्रयोगवाद शब्द का विरोध करते हुए लिखा कि हमें प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक निरर्थक है जितना हमें कवितावादी कहना। अज्ञेय के अनुसार प्रयोग अपने आप में इष्ट नहीं, वह साधन है। अज्ञेय के संपादन में कुल चार तार सप्तक प्रकाशित हुए। अब देखिए, सबसे मेन चीज़ आती है ये वाली, और परीक्षा में ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और हर बार पेपर में ये पूछा जाता है कि तार सप्तक कब कब प्रकाशित हुए, उनके अंदर जो भी रचनाकार थे वो कौन कौन से थे। तो चार तार सप्तक है, चारों में सात सात कवि हैं। और अब आप कहेंगे कि मैम इतना कैसे याद रखें, करना पड़ेगा। मैंने भी किया था, करने की जो ट्रिक है वो मैंने बता दी। लिख लिख के करो, रट रट के करो, यूजीसी नेट के पेपर्स यूज़ में लो, कॉलेज लेक्चरर्स के पेपर्स देखो, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा, है ना। मैंने शॉर्ट ट्रिक्स बना रखी हैं, उनसे बहुत इजी हो जाएगा। वैसे ही मैंने भी किए थे और परीक्षा में पूछा गया है प्रश्न इससे, कोई भी पेपर उठा के देख लेना, हंड्रेड परसेंट इससे एक या दो प्रश्न आता ही आता है। हमें ये बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। आधुनिक काल में मैं पहले ही बता रही हूँ आपको, डर के मारे या बोरिंग के मारे, है ना, ये छोड़ मत देना। क्योंकि अगर आप जीतोगे इस परीक्षा में और वो भी हिंदी साहित्य के इतिहास के दम पे, तो मैं आपको फिर बता रही हूँ, आधुनिक काल ही है जिन्हीं के दम पे जीतोगे। जिन बच्चों ने आधुनिक काल अच्छे से कर लिया, बस वो उन बच्चों से दौड़ में कहीं आगे हैं जो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी कर रहे हैं। ये मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि सबसे टफ ये लगता है और बच्चे यहाँ तक आके और अक्सर इस पार्ट को छोड़ देते हैं, बोरिंग महसूस करने लगते हैं। पर मज़े लेके पढ़िए, आनंद लेके पढ़िए। अरे बहुत मज़ा आ रहा है, क्यों नहीं आ रहा है, मुझे भी तो आ रहा है, जबकि मैं तो सब कुछ पढ़ चुकी हूँ, फिर भी आ रहा है बहुत। और पता है आप जैसे बच्चे हो ना तो किसको मज़ा नहीं आएगा। मैं चढ़ाने के लिए नहीं कह रही हूँ, मैं रियली बता रही हूँ कि जितने बच्चे मुझसे जुड़े हैं और कमेंट्स इतने गज़ब गज़ब के कमेंट्स आते हैं ना, मतलब उनको ये भी नहीं पता कि मैम पढ़ेगी नहीं पढ़ेगी, और ऐसे लंबे लंबे जैसे कोई पत्र लिख के भेज रहा हो कोई मुझे, इतने प्यारे प्यारे। मैं इतना खुश होती हूँ ना देख देख के कि व्हाट्सअप टेलीग्राम पे तो लोग बड़े बड़े लिखते भी हैं खूब लाइंस, कि उन्हें पता है कि कोई चेक करेगा, कोई देखेगा, और पता भी चल जाता है पढ़ते ही। व्हाट्सअप पे ब्लू हो जाती है लाइंस और टेलीग्राम पे डबल क्लिक हो जाती है तो समझ आ जाता है। अब यहाँ तो उन बच्चों को यही नहीं पता कि हमारा कमेंट्स देखते भी हैं या नहीं देखते, लेकिन फिर भी उनके दिल की भावनाएँ, उनकी फीलिंग्स, उनका जो सम्मान है मेरे लिए, इतने बड़े बड़े वो लिख जाते हैं ना, आपको नहीं पता। मैं आपके हर कमेंट्स का, जो बच्चे मुझे बहुत अच्छे कमेंट्स करते हैं, बड़े बड़े पत्र के रूप में लिख देते हैं, मैं उनके स्क्रीनशॉट लेके और अपने स्टेटस पे लगाती हूँ। यकीनन आपको मैंने ये बात कभी नहीं बताई, लेकिन आपका जो कमेंट्स है, जितना भी आप मुझे लिखते हैं, इतना प्यारा प्यारा, इतना मुझे सम्मान देते हैं, मैं उनका स्क्रीनशॉट लेके और मेरे व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाती हूँ, यूट्यूब की मैं पोस्ट पे उन्हें लगाती हूँ। इतना प्यार और इतना स्नेह मिलता है कि उसी से मैं आपको मैं पढ़ाने की एक मेरे अंदर जिजीविषा आ जाती है, इतनी थकान होते हुए। और जिस टीचर के पास इतने सुगंधित पुष्प हो, उनकी महक कौन नहीं फैलाना चाहेगा चारों ओर। तो मेरे पास जितने पुष्प हैं ना, उनकी महक बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही प्यारी है। तो आप पढ़ो मेरे साथ, मैं भी आपके साथ पढ़ ही रही हूँ, सीख ही रही हूँ, है ना। मैं खुद सीख रही हूँ आपके साथ, ठीक है। मैं पारंगत नहीं हूँ अभी, और हम मिलकर सीख रहे हैं, ठीक है ना। तो याद ज़रूर करना और मज़े लेके पढ़ना, बोरिंग बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। देखो पहला तार सप्तक उन्नीस सौ तैंतालीस। अब देखो सबसे पहले हम राइटर पढ़ेंगे, फिर उनकी ट्रिक पढ़ेंगे। पहले इस ट्रिक पे नहीं जाना है, ठीक है। प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल, गिरजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा, गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमीचंद जैन, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ये सात राइटर हैं उन्नीस सौ तैंतालीस। अब देखो, मैंने कहा है चार तार सप्तक। अब यहाँ पर एक चीज़ बहुत कंफ्यूज करेगी और परीक्षा में सबसे ज़्यादा करेगी। सबसे ज़्यादा कैसे? ये जो तार सप्तक है ना, ये परीक्षा में कभी भी ऐसे नहीं पूछा जाता है। प्रथम, ध्यान से समझना, या पहला। देखो यहाँ लिखा है ना दूसरा, दूसरा है, लेकिन ये आपको कभी भी प्रथम या पहला तार सप्तक या प्रथम तार सप्तक ऐसे नहीं पूछेगा। सीधा ये पूछेगा परीक्षा में कि तार सप्तक में कौन सा कवि था या तार सप्तक में कौन सा कवि नहीं था। ठीक है, अब वहाँ पर आप दिमाग लगाने बैठ जाओगे कौन सा तार सप्तक, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। ठीक है, तो आपको ये कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। तार सप्तक लिखा आ जाए मतलब ये हो गया कि ये प्रथम के बारे में ही बात है। समझ आ गई बात? देखो परीक्षा में पहला तार सप्तक कभी लिखा नहीं आएगा, सिर्फ आएगा तार सप्तक। समझ जाना उन्नीस सौ तैंतालीस वाले और इन राइटर्स वाले तार सप्तक की बात हो रही है, क्योंकि दूसरा, तीसरा, चौथा अपने आप लिखा आएगा। दूसरा तार सप्तक, तीसरा तार सप्तक, चौथा तार सप्तक। लेकिन जो पहला है वह नहीं आएगा लिखा हुआ प्रथम तार सप्तक या पहला, सीधा तार सप्तक। और यही बात वहाँ एग्जाम में आपको कंफ्यूज करेगी, इसीलिए मैंने आपको यही बता दी। ठीक है, तो प्रभा गिरा गणेश, या तो आप ये ऐसे है ना, प्र भा गी रा ग ने स, ठीक है, ऐसे इनको याद कर लेना। प्रभा गिरा गणेश, प्रभा गिरा गणेश, आप पाँच से छः बार बोलेंगे हो जाएगा। और देखिए आप रिवीजन ज़रूर करिए, मैं खूब आपको कहती हूँ संडे जो मिलता है उसमें नोट्स पढ़िए। और क्या पढ़ना है पूरे नहीं होते हैं देखो, है ना, मैं भी नहीं कहूँ कहूँगी ये, मुझे भी पता है पूरा नहीं होता। पिछले छः दिन में यानी सोमवार से लेकर शनिवार तक हमने जितना पढ़ा बच्चों, आप बस उसको एक बार अपने नोट से रिवाइज कर लें। और आपको ये ना पता चले कब पढ़ा तो आप डेट मेंशन करिए हमेशा अपने पेजेस में। मंडे की डेट देख लीजिए कितनी है, मंडे से लेके सैटरडे तक का जो मैटर है उसे आप पढ़ लीजिए। बहुत ज़रूरी है रिवीजन, बिना रिवीजन के कुछ भी नहीं होगा और बिना प्रैक्टिस के, प्रश्नों की प्रैक्टिस ज़रूरी है। ठीक है, अब देखिए दूसरा तार सप्तक उन्नीस सौ इक्यावन। देखो उन्नीस सौ तैंतालीस, उन्नीस सौ इक्यावन, ऐसे याद रखना, ठीक है। अब आगे बताती हूँ। धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, शकुंतला माथुर, भवानी प्रसाद मिश्र, शमशेर बहादुर सिंह, हरिनारायण व्यास, रघुवीर सहाय। एक चीज़ मैं बता दूं, आप सब सोचोगे हम याद कैसे करें इनको। याद करने के लिए मैं एक ही चीज़ बताऊंगी, धन शब शहर, प्रभा गिरा गणेश, ये तो रट लेना, ठीक है। उसके बाद ऐसे पढ़ लेना, प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल, पहले तो दो बार इनको पढ़ना, दो से तीन बार, फिर इनको पढ़ने के बाद एक खाली कागज़ पे लिखना केवल प्रभा गिरा गणेश, लिख लिया। फिर आप वहाँ पर खुद अपने से बोलना, प्रभाकर माचवे, भारत भूषण अग्रवाल, है ना, गिरिजा कुमार माथुर, रामविलास शर्मा, गजानन माधव मुक्तिबोध, नेमी चंद जैन, सच्चिदानंद हीरानंद अज्ञेय। तो इस तरीके से याद होगा, क्योंकि ये ये नहीं रटने, ये रट भी लोगे तो भी याद नहीं होंगे, इसीलिए इन पे दिमाग नहीं लगाना है, दिमाग इस पे लगाना है, ठीक है। दिमाग कहाँ लगाओगे? ट्रिक पे। और इनको क्या करोगे, सिर्फ दो से चार बार पढ़ोगे, ऑटोमेटिक आ जाएंगे, ठीक है। अब देखो धन सब शहर हमने पढ़ा, तो ध से धर्मवीर भारती, नरेश मेहता, शकुंतला माथुर, भवानी प्रसाद मिश्र, शमशेर बहादुर सिंह, हरिनारायण व्यास, रघुवीर सहाय, ठीक है। अब है तीसरा तार सप्तक, ये आता है उन्नीस सौ उनसाठ। ये ईयर बहुत महत्वपूर्ण है, ईयर रटने पड़ेंगे। अब देखो मैं आ, ये पहले कुछ अलग ट्रिक थी, फिर बाद में मैंने कुछ अलग बना दी मेरी सुविधा के लिए, तो आप ये भी याद कर सकते हैं और ये भी कर सकते हैं। मैंने बनाई थी समविप्र की के कु, समविप्र की के कु, समविप्र की के कु, ठीक है। तो अब यहाँ से बता रही हूँ आपको, कुंवर नारायण, कीर्ति चौधरी, केदारनाथ सिंह, प्रयाग नारायण त्रिपाठी, मदन वात्स्यायन, विजयदेव नारायण शाही, सरस्वती दयाल सक्सेना। चौथा सप्तक उन्नीस सौ उन्यासी। देखो तैंतालीस में पहला, इक्यावन में दूसरा, तीसरा उनसाठ में, तैंतालीस, एक सेकेंड, तैंतालीस, इक्यावन, उनसाठ, उन्यासी, ये सीक्वेंस ऐसे रट लेना, याद कर लेना। बार बार मैडम कहती है रट लो रट लो, जबकि रटन विद्या है ही नहीं, पर क्या करूं, मैंने यही किया था, रटना ही पड़ता है, ठीक है।
अब इसकी ट्रिक है स्व स्वरा सुनंद श्री रा ए। देखो श्री राम होते हैं ना, तो श्री राम की जगह पीछे मैं की जगह तो ए कर लेना। ये हो गया सुनंद और ये हो गया स्वर का स्वरा। स्वरा सुनंद श्री रा ए, स्वरा सुनंद श्री रा ए, स्वरा सुनंद श्री रा ए। ठीक है, इससे आपको पढ़ना है राजकुमार कुंभज, राजेंद्र कुंभ किशोर, स्वदेश भारती, श्री राम वर्मा, सुमन राजे, नंद किशोर आचार्य, अवधेश। अब आप इसको इस ट्रिक से भी कर सकते हैं, two R three S N A, two R three S N A, ऐसे भी कर सकते हैं। टू आर में राजकुमार कुंभज और राजेंद्र किशोर, थ्री एस स्वदेश भारती, श्री राम वर्मा, सुमन राजे और ये एन ए। ठीक है, प्रयोगवादी आंदोलन के प्रचार प्रसार हेतु अज्ञेय ने 1946 में एक प्रतीक पत्रिका का प्रकाशन किया। प्रयोगवाद ने दूसरा सप्तक जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में आया, इसके बाद नई कविता का रूप धारण कर लिया। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि नई कविता का प्रवेश कब से हुआ तो उन्नीस सौ इक्यावन के बाद से ही हम मानेंगे। प्रयोगवाद के विकसित, ये स से सलेट होगा यहाँ बेटा, है ना। प्रयोगवाद के विकसित रूप को नई कविता के नाम से जाना गया। रामविलास शर्मा और नामवर सिंह ने नई कविता को प्रयोगवाद का क्या कहा है? छद्म रूप कहा है। नई कविता के नामकरण का श्रेय किसे जाता है? अज्ञेय को। और अज्ञेय ने उन्नीस सौ बावन में, ये उन्होंने आया ना अज्ञेय के लिए, अज्ञेय ने उन्नीस सौ बावन में आकाशवाणी पटना से प्रसारित एक रेडियो वार्ता में नई कविता नाम का प्रयोग किया। उन्नीस सौ चौपन में इलाहाबाद से जगदीश गुप्त और रामस्वरूप चतुर्वेदी के संपादन में नई कविता पत्रिका का प्रकाशन आरंभ हुआ। बच्चन सिंह ने नई कविता को प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, दो अति छोरों, अतिवादी छोरों को मिलाने वाली कविता कहा। नई कविता का नामकरण अंग्रेजी के न्यू पोइट्री काव्य आंदोलन की तर्ज पर हुआ। लघु मानव की प्रतिष्ठा नई कविता की महत्वपूर्ण विशेषता थी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और यही पूछी जाती है परीक्षा में ये लाइन। लघु मानव से तात्पर्य है साधन संपन्नहीन उपेक्षित साधारण व्यक्ति। नई कविता का स्वरूप स्पष्ट करने के लिए आलोचनात्मक कृतियों का प्रकाशन हुआ। कौन कौन सी कृतियों का हुआ? नई कविता के प्रतिमान लक्ष्मीकांत वर्मा और नई कविता के नए प्रतिमान नामवर सिंह। ये दोनों में भारी कंफ्यूजन होता है, बहुत ही ज़बरदस्त, और परीक्षा में हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। अब मैंने कैसे याद किया था वो बता देती हूँ, आपको जैसा उचित लगे आप कर सकते हैं। मैंने ऐसे याद किया था, मैं सिर्फ जहाँ दो सिमिलर रचनाएं होती थी और बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन, तो फिर मैंने ऐसे किया, यहाँ लिखा है, नई कविता के नए प्रतिमान, ध्यान से समझना, न और ये न, समझ में आ गई बात? यहाँ पे भी न है, लेकिन अगर शुरू में न आ रहा है तो फिर नामवर सिंह नहीं होगा, ऐसे मैंने याद किया। शुरू अगर न से उस रचना की स्टार्टिंग है तो नामवर सिंह तो आएगा ही नहीं, क्योंकि उसका नाम तो हुआ ही नहीं था। देखो ये मेरी ट्रिक है, जिस तरीके से मैं समझ के पढ़ती थी, हो सकता है आपको हंसी भी आ जाए, पर ऐसे ही मैं याद करती थी, तभी मुझे याद रहे। तो शुरू में अगर न से आया तो फिर नामवर का नाम हुआ ही नहीं, और उसने क्या किया, बीच में न लाया, तो बीच में न आएगा मतलब वो नामवर सिंह की रचना है, और शुरू में न आएगा तो वो लक्ष्मीकांत की रचना है। ठीक है, बताइएगा ज़रूर आपको मेरी ट्रिक कैसी लगी। नई कविता का आत्मसंघर्ष, यह है गजानन माधव मुक्तिबोध। नई कविता सीमाएं संभावनाएं, गिरजा कुमार माथुर। नई कविता के बहाने लघु मानव पर एक बहस, मोस्ट इंपॉर्टेंट है विजय देव नारायण शाही। नया प्रतीक नए पत्ते, क ख ग प्रतिमान आदि पत्र पत्रिकाओं ने नई कविता का को प्रोत्साहन प्रदान किया। नई कविता के कवियों ने रस सिद्धांत को चुनौती देकर रस के स्थान पर द्वंद्व, तनाव, बेचैनी को काव्य की आत्मा बनाया या माना। अब आते हैं हमारे अज्ञेय जी। 1911 में जन्म हुआ, कठिन गद्य का प्रेत कहते हैं। ठीक है, अब आप मुझे बताएंगे, हमने पिछले वीडियो में एक तो पढ़ा था कठिन काव्य का प्रेत, है ना, और एक कठिन पद्य का प्रेत, तो आप इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देंगे। लाहौर के नेशनल कॉलेज से बीएससी की परीक्षा उत्तीर्ण करी, क्रांतिकारी आंदोलन से जुड़े रहे। ब्रिटिश शासन में भारतीय सेना में नौकरी की। दिनमान प्रतीक नया दिनमान प्रतीक नया प्रतीक सैनिक विशाल भारत नव भारत टाइम्स आदि पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया। जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय जोधपुर के हिंदी विभाग में कार्य किया। उन्नीस सौ चौंसठ में आंगन के पार द्वार काव्य संग्रह के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला किनको? इनको, अज्ञेय जी को। और 1978 में ज्ञानपीठ किस पर मिला? कितनी नावों में कितनी बार। ठीक है, आंगन के पार द्वार, इसमें तीन कविताएं हैं, अंतः सलीला, चक्रांत शिला, असाध्य वीणा। सेकंड ग्रेड सेकंड ग्रेड के बच्चों के लिए ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि ये है आपके। और इसके याद रखिएगा तीन कविताएं आती है, अंतः सलीला, चक्रांतशीला, असाध्य वीणा, जिसमें से आपके सेकंड ग्रेड में ये असाध्य वीणा पूरी की पूरी दी हुई है जो आपको पढ़नी है। समझ में आ गई बात? असाध्य वीणा सेकंड ग्रेड के बच्चों की पूरी है ये बीए के पार्ट में। अज्ञेय ने अपनी काव्य यात्रा छायावाद युग में आरंभ की थी। भग्नदूत, चिंता, इत्तिलम ये छायावादी युग की कृतियां हैं। कविता के साथ अज्ञेय ने उपन्यास, कहानी, निबंध, यात्रा, वृत्त भी लिखे। अज्ञेय ने आधुनिक मानव को यौन वर्जनाओं का पुंज कहा है। अज्ञेय फ्रायड के मनोविश्लेषणवाद से प्रभावित थे। ठीक है, भग्नदूत, चिंता, इत्तिलम ये छायावादी है। बावरा अहेरी, इंद्रधनुष ये रोंदे हुए, हरी घास पर क्षण भर अरी हो करना प्रभा में, कितनी नावों में कितनी बार, सागर मुद्रा, महावृक्ष के नीचे, नदी की बाग पर छाया, सदा नीरा, ऐसा कोई हार आपने देखा है, आंगन के पार द्वार। प्रसिद्ध कविताएं हैं कलंगी बाजरे की सांप, हिरोशिमा। कलंगी बाजरे की सांप और हिरोशिमा, गजानन माधव मुक्तिबोध। हंस नया खून का संपादन किया। मुक्तिबोध को भयानक खबरों का कवि, फैंटेसी का कवि कहा जाता है। ठीक है, और मुक्तिबोध आत्ममंथन के कवि हैं, ऐसा किसने कहा? बच्चन सिंह ने कहा। मुक्तिबोध की कविता में प्रयोगवाद और प्रगतिवाद का रासायनिक मिश्रण है, ये भी बच्चन सिंह ने कहा। अब इनकी रचनाएं देखेंगे हम। चांद का मुंह टेढ़ा, भूरी भूरी खाक धूल, मुक्तिबोध ने अपनी कविता में फैंटेसी को स्थान दिया है। अंधेरे में ब्रह्म राक्षस, लकड़ी का रावण, ये मुक्तिबोध की लंबी कविताएं हैं। शमशेर बहादुर सिंह ने अंधेरे में कविता को एक दहकता इस्पाती धधकता भी कहते हैं इसे, धधकता या फिर दहकता इस्पाती दस्तावेज का अंधेरे में कविता को किसने? शमशेर बहादुर सिंह ने। और अंधेरे में निर्मल वर्मा की कहानी संग्रह भी है, ध्यान रखिएगा। ये आपको अंधेरे में दिख रही है ना, ये किसकी है? ये जो अंधेरे में हमने ऊपर पढ़ी, ये तो है गजानन माधव मुक्तिबोध की। ठीक है, अब यहाँ नीचे देखिए, इस अंधेरे में कविता को शमशेर बहादुर सिंह ने एक धधकता या दहकता इस्पाती दस्तावेज का है जो कि मुक्ति बोध की है, और एक अंधेरे में निर्मल वर्मा का कहानी संग्रह भी है। कामायनी एक पुनर्विचार, ये मुक्ति बोध की है। कामायनी किसका है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, मैंने यहाँ कहा है कामायनी एक पुनर्विचार, ये तो मुक्ति बोध का है, लेकिन मैंने आपसे पूछा है कि कामायनी किसकी रचना है और इसका प्रकाशन वर्ष क्या है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ठीक है, तो ये हमारे आज प्रयोगवाद पढ़ा हमने, ठीक है ना।
और प्रयोगवाद आगे और है अभी बाकी हमारा प्रयोगवाद। मेन जो तार सप्तक है, उनको आपको ज़रूर याद करना है, क्योंकि तार सप्तक से हमेशा एक प्रश्न पूछा ही जाता है या फिर दो प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। तो तार सप्तक को मैंने आपको बता दिया कैसे पढ़ना है, ट्रिक क्या है, पढ़ने का तरीका अगर आप मेरा फॉलो करें या आप अपना बनाएं, जो भी, ठीक है। तो आज हमारा प्रयोगवाद का पहला पार्ट हो गया और कल हम प्रयोगवाद का दूसरा पार्ट पढ़ेंगे। हरे कृष्णा, राधे राधे, धन्यवाद।